बना लिए, सिम भी निकाल के अब बातचीत पूरी तरह बंद हो गई थी।
हाँ तब मैं कार्रवाई शुरू किया हूँ।
अच्छा। अच्छा, तो कहाँ-कहाँ गए हैं, क्या-क्या स्थिति अभी है?
हम मुख्यमंत्री के पास भी गए।
हाँ। विदेश जाने के लिए लोग क्या कुछ नहीं करते। कई लोग फेसबुक का प्रचार देखते हैं, विदेश जाते हैं, विदेश जाने से पहले अपने घर की ज़मीन बेचते हैं, कितने कष्ट से रहते हैं वहाँ पे और तब जाके हमारे घर पे पैसे भेजते हैं। ये स्थिति भारत में हर साल देखी जाती है। भारत में तकरीबन बहुत सारे लोग विदेश जाने की फिराक में रहते हैं, विदेश जाते हैं, पैसे वहाँ से अच्छे से कमाते हैं और फिर इंडिया आते हैं। लेकिन जब उनसे कष्ट पूछते हैं कि कैसे आप रहते थे, कैसे वहाँ पे कमाई होती थी, तब उनके आंसू सामने आ जाते हैं। एक ऐसी ही कहानी आज गोरखपुर दस्तक दिखा रहा है। आज लीबिया में फंसे उन 16 लोगों को की आवाज़ हम आपके सामने ला रहे हैं। ये 16 लोग में गगहा थाना के ही तकरीबन पांच लोगों की कहानी आपके सामने ला रहे हैं। इस वक्त मैं सिहोरवा गांव के मिथिलेश विश्वकर्मा जी के घर पे हूँ। छोटा सा घर है, इस यहाँ पे दिख रहा है, परिवार के लोग हैं। जब हम इनसे बातचीत की तो पता चला कि मिथिलेश विश्वकर्मा गए थे कुछ दिन पहले, वहाँ पे गए तो उन्हें लगा कि चलिए सब तो ठीक है, लेकिन टूरिस्ट वीज़ा के नाम पर वहाँ पे अब उन्हें ना खाने दिया जा रहा है, बल्कि वो लोग एक सीमेंट फैक्ट्री में बंधक बनाए जा चुके हैं। अब ये भी पता चल रहा है कि अब घर वालों से उनका संपर्क पूरी तरह टूट गया है। पूरा मामला क्या है, पूरी वीडियो देखिएगा और घर वालों से बातचीत करेंगे। तो इस वक्त हम सिंहोरवा गांव में हैं, चाचा जी से थोड़ा बातचीत हो जाए। आ जाओ धनंजय। चाचा जी, क्या नाम पड़ेगा?
हमारा नाम रमेश चंद्र विश्वकर्मा, मिथिलेश का पिता हूँ।
अच्छा चाचा जी, अ, कितने दिन पहले मिथिलेश भैया गए थे यहाँ से?
सोलह सितंबर 2023 का गया है।
कितनी उम्र रही होगी मिथिलेश भैया की?
पच्चीस, साढ़े पच्चीस की उम्र है उसका।
अच्छा, तो अ, क्या करते थे इससे पहले? दौड़ वौड़ देखा करते थे आपको पता है?
वो भर्ती के लाइन में था, लेकिन भर्ती के लाइन में दौड़ अभी भी उसका वहाँ पर है, साल भर हो गया, दौड़ उसका सही है, लेकिन पेपर नहीं निकल पाता था।
अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म। तो इसी वजह से उन्हें लगा कि लीबिया जाना सही रहेगा कमाई के लिए।
अब भाई क्या करेंगे, पैसा तो कमाना पड़ेगा, शादी तो करना पड़ेगा, तो इस इस जाना ही पड़ेगा।
हम्म हाँ हाँ हाँ, तो इसी वजह से गए। अच्छा, तो फेसबुक पे कई लोग बता रहे हैं कि फेसबुक पे कोई ऐड आया कि यहाँ पे जाने से अच्छा रहेगा, ये सब चीज़ें, ऐसी भी बात थी?
हाँ अब उसके उसके दिमाग में है ना भाई, भाई पहुँचेला है वो भी हर चीज़ का।
अच्छा। अच्छा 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 अच्छा। तो उसके बाद वो गए वहाँ से, तब शुरू में सब सही था?
हाँ शुरू में सही था।
कितने तारीख को यहाँ से गए थे? डेट?
सोलह सितंबर को यहाँ से दिल्ली गया।
16 सितंबर को।
हाँ इतना मालूम है, 2023 को।
अच्छा, तो शुरू में सब सही था?
हाँ शुरू में सब सही था, अच्छे से आ जाते थे।
कंपनी के पैसे अच्छे से आ जाते थे?
हाँ
अच्छा अच्छा। लेकिन उसके बाद अभी कब से ये हालत ख़राब हुई है?
ये मान के जाइए चार महीना।
छः महीना हो गए।
हाँ छठवां महीना हो गया।
छः महीने हो गए हैं।
हम्म।
तब से अब क्या स्थिति वहाँ की है अभी?
अभी स्थिति जो संपर्क ही टूट गया।
हम्म।
आज तीन दिन कम से कम हुआ।
हम्म।
परसों शायद दो बज के दस मिनट पर हमको मिला हुआ था।
हम्म। हम्म।
दो बज के दस मिनट पर वो खबर किया कि मना हम लोगों का सिम निकाल रहा है, अब हम हम लोगों का संपर्क नहीं मिलेगा।
हम्म। माने बंधक भी बना लिए, सिम भी निकाल के, अब बातचीत पूरी तरह बंद हो गई थी।
हाँ तब मैं कार्रवाई शुरू किया हूँ।
अच्छा। अच्छा, तो कहाँ कहाँ गए हैं, क्या क्या स्थिति अभी है?
हम मुख्यमंत्री के पास भी गए तो मुख्यमंत्री मौके पर नहीं थे।
हाँ। हम्म।
तो वहाँ पर कुछ जालसाज लोग मिले।
हम्म हम्म हम्म।
अब प्रेस वाले आप लोग वहाँ पर ढूंढिए कौन है, शुक्ला करके है।
हाँ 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 हाँ
वो बोला उन्नीस आदमी हैं तो एक एक हज़ार दे, यानी उन्नीस हज़ार दे दो तो अभी हम सब काम करेंगे।
हाँ।
बस वहाँ से मैं पैर दबाया, हम कहे अब यहाँ कुछ नहीं होगा, मुख्यमंत्री
यानी मुख्यमंत्री के दरबार में भी ऐसी चीजें हो रही हैं।
हो रही हैं। मैं खुला बोल रहा हूँ, मैं वहाँ पर जब देखा मैं हट गया हूँ।
सोचिए, एक पीड़ित परिवार, एक पीड़ित परिवार का दर्द देखिए। अभी बेटे की स्थिति सही नहीं है, बेटा वहाँ रो रहा है, बेटा ये कह रहा है कि काश मम्मी पापा यहाँ पे करके मुझे बुला लीजिए।
हाँ। हम्म। तब वहाँ से हट गए। मैं कहा कि अब हम दूसरे बे, बे बवाल में हूँ, अब इसमें फंसूँगा तब तो हमारा और दिक्कत होएगा, तो मैं अपना काम देखूँ।
हम्म।
तो फिर आकर के तो फिर मेरा भाई है अखिलेश, तब वो वो अपने क्या ना हो इनका कमलेश पासवान के पास से सं, जो संसद के पास कमलेश पासवान को लेटर लिख करके तो वो लेटर दिए, बोले कि इसको पोस्टल कर दो।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। यहाँ के सांसद जो हैं। हम्म हम्म हम्म।
तो परसों कल कल शायद पोस्टल किया है।
अच्छा, अभी पेपर ऊपर में निकल रहा है, अखबारों में निकल रहा है।
हाँ अब सब जगह निकल रहे हैं।
अच्छा, लेकिन अभी तक विदेश मंत्रालय से कोई खबर इधर की अभी तक कोई खबर नहीं है।
नहीं है, अभी नहीं है, कुछ भी डेट कुछ अपने को खबर नहीं मालूम है।
डेट वोट कुछ पता चला कि कितने? अच्छा अच्छा।
अभी केवल प्रेस वाले एक बार अभी कल या परसों आए थे और आज भी आ गए।
हम्म। चाचा जी, कितने लोगों का परिवार है वहाँ पे? कितने लोग यहाँ के अगल बगल के भी हैं, इसी गांव के हैं या और दूसरे दूसरे गांव के लोग भी हैं?
हम ये तीन जने तो इसी गांव के हैं,
तीन जने यहाँ खवा।
हम्म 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 हम्म
तीन बच्चे इसी गांव के हैं, एक गुरमी का है पड़ोस का, और उसके बाद तो और सब मिला के सोलह हैं, जबकि उन्नीस थे, तीन तो शनिवार को वहाँ से फ्लाइट किया है, रिहाई हो गई है।
हम्म हम्म हम्म, तीन लोगों की रिहाई हुई है।
हाँ
हाँ, तो बातचीत की तो वहाँ पे क्या बताया गया इन लोगों के द्वारा कि कैसे कैसे रह रहे हैं लोग, क्या चीज़ है, खाना वाना नहीं मिल रहा है, मैंने सुना है।
अभी बातचीत ही बंद है, आज तीसरा दिन हो गया, दूसरा दिन हो गया, बातचीत ही बंद नहीं है, तो फिर मैं हम क्या बताऊँ उसमें।
हाँ। हम्म।
पहले तो सब कुछ सही था।
ये पहले सब कुछ सही था।
हम्म।
दा, अ, अम्मा आपने बात की उनसे वहाँ पे?
नहीं नहीं तवन वही तो परसों उहे दू बजे के उहे बात भइल।
अच्छा।
उहे एक सिम निकालत रहलन सब।
हाँ।
तब ई अपन तब इनकर सिम नहीं निकलल रहल।
हम्म हम्म हम्म।
तब ई फटाक दे फोन कैलन।
अरे उन्नीस आदमी है, सिम एक तरफ से निकाल रहा है तो फट से फ़ोन किया कि भाई हम
फटाक दे फोन कैलन।
अच्छा अच्छा कि
सिम हम लोगों का निकल रही है, अब हम लोगों से संपर्क नहीं मिलेगा।
हाँ जब हमन के सिम निकल तो बात ही नहीं हो पाई।
तो रो भी रहे होंगे क्योंकि ऐसी स्थिति है, इतने दिन से बंद है।
हाँ हाँ सब एकदम लोग बौखला गए हैं वहाँ। एकदम से सब।
तो क्या अभी लग रहा है कितने दिन में वापसी, कुछ बात उसकी हुई है?
तो भगवान जाने।
अब तक अब अब बात जब होखे तब तो मालूम पड़े जे कब लोग कब लोग आवे दिहें लोग कब का करिहें।
तो ये मिथिलेश विश्वकर्मा का परिवार है। शादी उदी हो गई थी अभी? अभी तो कुछ नहीं।
नहीं अब शादी हुए
कितने लोग हैं परिवार में आप?
हमन के हमन
दो बच्चे हैं,
हम्म।
हाँ।
दो आदमी हम लोग हैं।
क्या करते हैं चाचा जी आप?
हमारा तो कृषि यंत्र का रिपेयरिंग करता हूँ।
अच्छा अच्छा।
उसमें भी ये मान के जाइए कि पचहत्तर परसेंट लगभग केवल हमको मिलता है, पच्चीस परसेंट तो खुद गाँव के या क्षेत्र के आदमी देते ही नहीं हैं।
आप अच्छा अच्छा।
सौ रुपये का काम करता हूँ तो साठ रुपया कोई सत्तर रुपया देगा, उसके बाद तो
तो मिथिलेश भैया जब गए तो ये मन में रहा होगा कि चलिए परिवार की स्थिति सही हो
हाँ हाँ
हाँ हाँ हाँ हाँ बरोबर।
जाए, फिर से मन की स्थिति हो जाए।
यही मारन गइला जे घर उर सब
हम्म।
अरे भाई, ये भी मैं खुलासा करता हूँ,
एकदम थी है जे घरो बनवा लेबे
हम्म।
भर्ती के भर्ती के वजह से
शादी कर लेबे।
हम्म।
उसने चार लाख रुपया डुबा दिया। मैं दो तीन चक्कर में बोल दिया, अब उसको लग गया गुस्सा।
हाँ।
अब वो चार लाख रुपया हम रखे थोड़ा थे, इधर उधर से करके उसको भरने में हमको तीन साल लगा है। कुछ पैसा वो भेजा है तब भी भरा,
यानी एक तरफ एक तरफ एक तरफ भर्ती की वजह से दुखी थे, दूसरी तरफ अब बेटा फंस गया वहां पे।
आ, बस हमन के
फंस गया। लेकिन अब क्या करें, अब वो चार लाख रुपया चाहे आप से चाहे किसी से लूँगा तो वो तो देना हमको।
भर्ती के केहू मांगल जे हमके चार लाख रुपया दे दा आठ लाख मांगला
अब उसी उसी के वजह से वो भागा।
हम्म।
तो चार लाख दिया गल लेकिन चार लाख बाकी रहल। लेकिन जब फेन फंस गइल
अब ये सब शनाखत उसके पास है, चार लाख कहाँ कहाँ दिया है, कैसे कैसे दिया है, क्या करें
हम्म, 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 हम्म।
तो जब यही कुल मुसीबत में फंस गइल तब उनके जाए के पड़ल हम।
तब क्या करें।
ये मिथिलेश विश्वकर्मा का परिवार है। लगातार ये लोग अलग-अलग पोर्टल के द्वारा लगातार जन सुनवाई केंद्रों पर और लगातार मुख्यमंत्री दरबार या कहा जाए जितने भी जनप्रतिनिधि हैं उनसे मिल रहे हैं। इनकी कोशिश है कि कैसे भी हमारा बेटा भारत में सकुशल वापस आए, लेकिन ये लोग सिर्फ अभी तक इंतज़ार कर रहे हैं। बताया ये जा रहा है कि सीमेंट फैक्ट्री है, वहाँ पे वे लोग बंधक हैं। शुरू में सब कुछ सही था, पहले वर्किंग वीज़ा की बात हुई थी, लेकिन उसके बाद टूरिस्ट वीज़ा पे काम दिया गया। कुछ दिन सही था, कुछ दिन के बाद स्थिति जस की तस बनी हुई है। अभी दूसरे परिवार के साथ मिलेंगे, बातचीत करेंगे और बातचीत में जानेंगे कि उनका बेटा कैसे वहाँ पर कैसी स्थिति में है, क्या कोई बातचीत हुई है। ये स्थिति आप देखने को आपको मिलेगी। कैमरे के पीछे धनंजय हैं और आप गोरखपुर दस्तक देख रहे हैं। कोशिश कीजिएगा कि इस वीडियो को इतना शेयर करें कि जल्द से जल्द मिथिलेश विश्वकर्मा और उनके साथ रहने वाले जो इधर के क्षेत्र के हैं वो लोग आ जाएं। गांव का नाम बता देता हूं मैं, गांव है सिंहोरवा। सिंहोरवा पड़ता है, कौड़ीराम के बगल में है, थाना गगहा पड़ता है, गोरखपुर का क्षेत्र है। और भी लोगों से बातचीत करेंगे। अभी हमें गुरमी जाना है, आप लोग वीडियो में बने रहें।
जब।